हाय फ्रेंड्स, welcome और welcome back to my channel love life with Rashmi और मैं हूँ रश्मि। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो थैंक यू सो मच. आज के वीडियो में मैं आपके साथ एक प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ। ये हमारे लिए बहुत ही उपयोगी है क्योंकि ये है चॉपर, ये है बजाज का चॉपर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर देती हूँ। ये है बजाज का प्रेस्टो चॉपर और इसका साइज़ लिया है मैंने एक्सेल। अगर आपकी फोर फाइव लोगों की फैमिली है ना तो आई सजेस्ट कि आप एक्सेल साइज़ ही लीजिए। जो मीडियम साइज़ रहते हैं ना, जो नॉर्मल वाले, वो बहुत कम उससे कटिंग होता है। और इससे आप एक या दो प्याज भी कट कर सकते हैं और ज़्यादा चीज़ें भी कट कर सकते हैं और प्राइस में ज़्यादा अंतर नहीं रहता है। तो आई थिंक आपको यही वाला लेना चाहिए। आई विल सजेस्ट कि आप एक्सेल साइज़ का लीजिए। इसमें दो तरह के ब्लेड्स आते हैं। ये चॉपिंग का काम करता है और इसके साथ ना ये कवर दिया हुआ है। कवर देने से क्या होता है ना कि आपका ऊपर वाला जो मशीन वाला पार्ट है वो गंदा नहीं होता है। और वन टच बटन है बस। और इसकी वायर वायर एक्चुअली थोड़ी और बड़ी होती तो आई थिंक ज़्यादा अच्छा होता, बट ऐसे साइज़ ठीक है, इसकी लेंथ ठीक है, अच्छी खासी है। अब चलिए मैं आपको वेजिटेबल्स कट करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले इसका ब्लेड लगा देंगे और ये देखिए है तो अनियन को मैंने बस हाफ में कट किया है और बस स्विच ऑन करके वहाँ से बस इसको हल्का हल्का प्रेस करते जाना है। सो कंटिन्यूअस नहीं, बस पाँच छः सेकंड के लिए किया प्रेस, छोड़ दिया, पाँच छः सेकंड के लिए किया, छोड़ दिया। देखिए थोड़े बड़े अनियन कट करने तो इस तरीके से, और थोड़ा और बारीक करना है तो उसको थोड़ी देर और प्रेस किया। देखिए कितने अच्छे एकदम छोटे छोटे आपके अनियन कट गए मेरे। तो आपको अगर सूप बनाना है, मंचूरियन बनाना है, कुछ भी बनाना है, फटाफट, आपको सोचना नहीं है कि अरे आ, कौन इतने में सब मेहनत करेगा, इतनी सब्जियों को कट करेगा। फटाफट दस मिनट में सब्जियां हो जाएंगी, सारी आपके रेडी हो जाएंगी और आप बस बना लीजिए। आधे घंटे में आपका रेसिपी कोई भी जो है ना वो रेडी हो जाएगा। अब देखिए मैं कैरेट कट करके दिखा रही हूँ। ये भी बहुत जल्दी हो जाता है, बहुत आसानी से और बहुत जल्दी चॉप हो गया और एकदम छोटे छोटे कट कर हो गए। तो अगर गाजर का हलवा बनाना है तो अब कोई मुश्किल नहीं है। बच्चों ने डिमांड करी और फटाफट मैंने बना दिया। मेरे पास एक और चॉपर है इस, इसी का, बजाज का ही था, वो वहाँ पे मेरे मुंबई वाले घर पे था। तो मैं यहाँ, यहाँ के लिए भी मुझे उसके बिना अब आदत ही रह गई है, मुझे ये उसके बिना मेरा काम ही नहीं चलता है, मुझे बस इसकी आदत हो गई है। तो मैंने फिर यहाँ के लिए भी मंगाया है, रांची वाले घर के लिए। देखिए अब मैं कैबेज कट करके दिखाती हूँ। कैबेज भी बहुत, कैबेज को थोड़ा मोटे मोटे साइजेस में कट कर लेना है और बस इसको ऐसे प्रेस करेंगे और ये आसानी से कट जाएगा। कैबेज पराठा हो गया, कुछ भी है, फटाफट फटाफट बन जाता है और मंचूरियन के लिए तो बेस्ट है।
इससे आपका काम बहुत आसान हो जाता है। मैं कहती हूँ कि हर एक हाउस वाइफ को ना ये ले लेना चाहिए, पैसे बचा के, बहुत महंगा भी नहीं आता है, थोड़े बहुत पैसे बचा के ना आप ये ले लो, ये बहुत काम का आएगा। और ये जो बीन्स है ना, बीन्स थोड़ा हार्ड होता है तो इसको चॉप करने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे अनियन वगैरह बहुत जल्दी हो गए ना, मतलब दो तीन बार बटन प्रेस करा मैंने, हो गए, तो इनको थोड़ा टाइम लगेगा। ये देखिए थोड़ा किया तो थोड़े बड़े बड़े हैं, तो मैं इसको थोड़ी देर और प्रेस करूँगी बटन, थोड़ी देर और घुमा दूँगी तो ये हो जाएगा। बट ये हर एक घर में होना चाहिए। आपका सबसे किसी को गिफ्ट भी करना है ना, यकीन मानिए आप अगर किसी को ये गिफ्ट करोगे ना, वो आपको हमेशा ज़िंदगी भर आपको याद रखेगी। ये बेस्ट गिफ्ट होगा किसी भी लेडीज़ के लिए, और या अपने खुद के लिए तो और भी ज़्यादा, तो खुद को भी गिफ्ट कीजिए ज़रूर। और इसका जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना मैं इसका लिंक भेज दूँगी आपको, वहाँ पे पिन कर दूँगी, तो आप वहाँ से डायरेक्टली उसको प्रेस करके ना आप डायरेक्टली उस पेज पे जा सकते हो और वहाँ से ख़रीद सकते हो।
आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर आप ऐसे वीडियोस और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ आपसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love your life.